प्रिय भक्तों, हरे कृष्णा। आज हम सुनाने जा रहे हैं श्री गीता जी के छठे अध्याय की महात्म कथा। जैसा कि भक्तों, भगवान विष्णु अपनी पत्नी लक्ष्मी जी से कहते हैं कि हे प्रिय, अब मैं तुम्हें सुना रहा हूँ गीता के छठे अध्याय की महात्म कथा। एक बार क्या हुआ, प्रतिष्ठानपुर पैठण के पास वहां पर पे राजा जानश्रुति रहते थे। जो राजा जानश्रुति थे वो बहुत ही धार्मिक थे। कहने का मतलब उनके राज्य में खुद राजा रोज हवन करते थे, दान पुण्य करते थे, भजन करते थे, कीर्तन करते थे। और जबकि राजा लोग तो बहुत ही, पहले के राजा लोग बहुत ही विलासी होते थे, लेकिन वो बहुत ही धार्मिक प्रवृत्ति थे। उनके यज्ञ, जो यज्ञ होते थे, उनके यज्ञों के धुएं से वातावरण होम से हमेशा महकता रहता था। इस तरह से वो बहुत ही उनके अंदर तेज आ गया था, कहने का मतलब। तो एक बार क्या हुआ कि देवता लोग थे जो स्वर्ग के देवता, उन्होंने सोचा कि चलो राजा जानश्रुति को वरदान दिया जाए और इन्होंने बहुत यज्ञ किया है, हम लोग इनकी इच्छाओं को पूरी करें। तो उन्होंने देवताओं ने क्या किया कि हंस का रूप धारण किया। अब देवता जब आकाश मार्ग से निकले तो राजा जो थे अपनी छत में जा, जानश्रुति राजा महल की छत में थे, तो बड़े बड़े हंस एकदम से उड़ने लगे। तो उसमें से दो तीन जो देवता लोग हंस का रूप धारण किए तो आगे निकल गए। तो पीछे के हंस बोले, अरे अरे भैया बदास, रुक जाओ रुक जाओ, और आगे दिखाई नहीं पड़ रहा, राजा जानश्रुति बैठी हुई, उनके तेज से तुम हंस भस्म नहीं हो जाना। तो आगे जो हंस उड़ रहे थे दो तीन, वो हंसते हुए से पीछे के हंसों से बोले कि भैया क्या इनका तेज महात्मा रैक्व से भी तेज है? तो अब जब ये राजा जानश्रुति ने ये सब बात सुनी तो उनके मन में ये मतलब हुआ कि महात्मा रैक्व कौन है, इनसे मिला जाए, इनके दर्शन किए जाए, इनकी सेवा करी जाए। तो वो महल से उतर आए और उन्होंने अपने मह नामक सारथी को बुलाया और कहा कि भैया तुम जाओ और राजा रैक्व को पता करके आओ कि वो महात्मा रैक्व को कि ये कहाँ रहते हैं। क्योंकि भाई पहले तो ये सब होता नहीं थी कि बस हो ट्रेन हो, ये सब चीज़ें नहीं होती थी। तो जो मह नामक सारथी था उसने रथ को जोता और सबसे पहले वे काशी यानी कि भगवान शंकर की नगरी बनारसी पहुँचे बनारस में, और उन्होंने वहाँ भगवान शंकर की पूजा की। फिर उसके बाद उन्होंने मथुरा में पता किया, भगवान कृष्ण का जन्म स्थान है, वहाँ मथुरा गए। फिर मथुरा से वो वृंदावन यानी जहाँ बारह वन का वृंदावन मतलब बारह वन का वृंदावन होता है, तो वहाँ पे पता किया, वहाँ भी उन्हें महात्मा रैक्व नहीं मिले। तो फिर वो बहुत दूर जब चलते चलते वहाँ पहुँचे कश्मीर। कश्मीर में भगवान शंकर माणिकेश्वर नाम से विराजमान है। वहाँ के राजा माणिक ने उनकी जब दिग्विजय की तो उन्होंने भगवान शंकर की आराधना की तो उनका शंकर का भगवान का नाम माणिकेश्वर हो गया। तो जब वो पहुँचे तो वहाँ भगवान माणिकेश्वर के मंदिर के आगे उन्होंने मैं नामक सारथी ने देखा कि एक महात्मा अब धूप में, जैसे सर्दी होती है तो कश्मीर तो वैसे भी ठंडा होता है, धूप में बैठी हुई है, आराम से गाड़ी की एक छाया है और उसी में बैठे हुए नीचे और अपने अंगों को खुजला रहे हैं। तो मैंने जैसा कि राजा जानश्रुति ने उनको लक्षण बताए थे कि ये महात्मा रैक्व ऐसे होंगे, तो मैं नामक सारथी ने उनके चरणों में जाकर प्रणाम किया और अपना परिचय दिया। तो महात्मा रैक्व से प्रश्न किया कि महात्मा जी आप क्या मतलब ये तेज कैसा क्या है? तो रैक्व जी बोले कि ऐसा है भैया कि आप कोई भी हमारे अनुसार परिचर्या कर सकता है। मतलब उन्होंने ये कहा कि आप जो भी हो, तो उनको ये नहीं था कि जैसे कुछ लोग होते हैं कि नहीं बताएं क्या है, उन्होंने कहा नहीं हमारे अनुसार कोई भी चल सकता है, भगवान की साधना कर सकता है। इतनी बात सुनकर के मैं नामक सारथी सीधे राजा जानश्रुति के पास आए और उन्होंने बताया कि जो महात्मा रैक्व हुए कश्मीर में है, माणिकेश्वर मंदिर भगवान शंकर के मंदिर के पास रहते हैं। तो राजा जानश्रुति ने तैयारी करी और उन्होंने, जैसा कि पहले के राजा दान वान भी बहुत देते थे, वो तो फिर जानश्रुति राजा तो बहुत ही धार्मिक थे, तो उन्होंने गाड़ियों में जैसे कि सोने की असरफियाँ और हीरे मोती माणिक की मालाएं ये सब उन्होंने गाड़ी में भरवाई और बहुत सारी गायें जो दान दी जाती थी पहले महात्माओं को, गायें आगे करके और कश्मीर नगर की उन्होंने यात्रा की। जब वो कश्मीर में माणिकेश्वर मंदिर के पास पहुंचे तो उन्होंने देखा कि महात्मा रैक्व बैठे हुए हैं। तो वो राजा जो जानश्रुति थे उनके चरणों में गिर गए जा करके और उन्होंने दान दक्षिणा दी। तो महात्मा जो पहले के महात्मा होते थे, जो निष्काम होते थे, वो कभी भी धन दौलत की तरफ आकर्षित नहीं होते थे और उन्हें धन दौलत नहीं भक्ति चाहिए होती थी। तो महात्मा रैक्व गुस्सा हो गए, उन्होंने कहा तुम क्या ये लाए हो मेरे पास सोना चांदी, इसका मैं क्या करूंगा, मेरे लिए तो कंकड़ पत्थर है, जैसे ये कंकड़ ज़मीन में पड़ा हुआ है ऐसे ये मेरे लिए असरफी है, हीरे मोती, मुझे इसका कोई काम नहीं, क्या तू नहीं जानता है कि महात्माओं के कोई ये नहीं देना चाहिए ये सब। तो राजा जानश्रुति गिर पड़े, थर थर कांपने लगे कि कहीं महात्मा रैक्व मुझे श्राप ना दे। तो उन्होंने जानश्रुति जी ने चरणों में प्रणाम किया कि महाराज क्षमा करें, आप बस हमें ये बताइए कि आपके अंदर इतनी शांति, आपके अंदर इतना तेज कहाँ से आया है। तब फिर महात्मा रैक्व शांत हुए और उन्होंने बताया कि हे राजन, मैं गीता जी के छठे अध्याय का प्रतिदिन पाठ करता हूँ, जिससे कि मेरे अंदर के सारे विकार नष्ट हो गए हैं और इसको कोई भी पढ़ सकता है, कर सकता है। तो उसके अंदर की जो समस्त कामनाएं होती हैं, विकार होते हैं, राग द्वेष की भावनाएं होती हैं, जैसे हम लोग होते हैं किसी भी बात में भी गुस्सा हो जाते हैं, नाराज़ हो जाती, कोई हमारे मन की विपरीत बात होती तो क्रोध आने लगता है।
लेकिन कहते हैं कि वो अगर छठे अध्याय का पाठ करता है कोई भी व्यक्ति तो उसके समस्त दुर्गुण विकार नष्ट हो जाते हैं और सबसे बड़ी जो अच्छी चीज़ होती है वो हमारे भगवान की भक्ति होती है, जो सबको चाहिए, मन की शांति होती है। तो गीता जी के छठे अध्याय का महात्म्य है। तो फिर राजा जानश्रुति ने महात्मा रैक से छठे अध्याय का को पढ़ा। फिर वो महात्मा जी के चरणों में प्रणाम करके अपने राज्य में आए और वो निरंतर गीता के छठे अध्याय का अभ्यास अभ्यास करने लगे। ये सब देवता देख रहे थे। जो हंस रूप में देवता आए हुए थे वो फिर वापस चले गए। उन्होंने सोचा कि अब राजा को कुछ नहीं चाहिए, अब वे भगवान की भक्ति में लीन हो गए, इसलिए वो स्वर्ग के देवता वापस हो गए। और इस तरह से महात्मा रैक और जानश्रुति ने गीता के छठे अध्याय का पाठ करके भगवान की प्राप्ति की। ये गीता जी के छठे अध्याय की महात्म कथा है। हरे कृष्णा।